नमस्कार दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं चाइनीज मुबाइल का नेटवर्क कैसे ठीक किया जाता है देखिए ये लावा कमपनी का मुबाइल है जिसमें नेटवर्क नहीं आता है तो दोस्तो इसका रिजन ये है कि यहाँ पे एक टिंज ऐसा होता ह है जो वह उखड़ गया है जिसके वज़़ा से मुबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा है तो सबसे पर ले इस मुबाइल को हम खोलेंगे देखिए इसका स्कूरू मेनों पहले से खोल रखा है इसको रिमूब करते हैं इसको बाहर निकालते हैं उसके बाद में हम इसमें ए देखिए वायर को हम सोल्डिंग करते हैं यहां पर कोपर का वायर यहां पर हम सोल्डिंग करेंगे इस तरह का वायर मैंने बना कर रखा है इस वायर को कटर की मदद से हम इसे इसके दोनों तरब के सीरे को पहले एक परावर करते हैं उसके बाद में हम इसमें सोल्डिंग कर देते हैं देखिए यह यह नेटवर्क का कनेक्शन है यह दोनों प्रिंट में नेटवर्क का कनेक्शन आता है तो हम इस दोनों कनेक्शन में क्या करेंगे सोल्डिंग यहां के सोल्डिंग कर देते हैं कि देखिए ये सोल्डिंग थोड़ा ज्यादा ही गर्म हो गया है इस वज़े से देखिए ये सोल्डिंग हमारा हो जा रहा है कि दो यह किसी भी कंपनी का मुबाइल हो चाइनेज मुबाइल आप इसे आसानी से इस तरह से अगर ऐसा उसका अगर प्रिंट अगर उखड़ गया है तो आप उसकी नेटवर्क को आसानी से ठीक कर सकते हैं देखिए अब अब हम इसे इसमें सेट करेंगे देखिए यहां से निकालेंगे यहीं पर इसका कनेक्शन होता था नेटवर्क का हम इसे बाहर कर देंगे यह सेट हो गया देखिए दोस्तों अब इसके ढकन इसको हम डाल देंगे और उसके बाद में हम इसे यहां पर इसको इसकी मदद से हम यहां पर चिपका देते हैं अब इस तरह से इसका जो नेटवर्क है वह पूरी तरह से ठीक हो गया है इसमें जैसे ही सीम डालेंगे इसमें नेटवर्क बहुत थी अच्छी आये कि देखिए इस तरह से हम इसे ठीक करेंगे देखिए मैंने अंदर सोल्डिंग कर दिया और उसके बाद में इसे बाहर जिस तरह से इसका एंटीना होता है उस तरह से मैं इसे पूरे बोडी में बिचा दिया अब मैं इसमें जैसे ही सीम डालूंगा इसमें नेटवर्क आ जाएगा तो अब हम इसमें सीम डाल के देखते हैं देखिए यह आइडिया कमपनी का सीम है इस सीम को हम इसमें डालते हैं यह चोटी है असलोट बड़ा है जिस वज़े से थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है हम इसे बैटरी को ऐसे डालते हैं और उसके बाद में मुबाइल को उन्ड करते हैं कि मुबाइल ओन हो रहा है देखिए मुबाइल ओन होता है उसके बाद में किस तरह से नेटवर्क आ जाता है मुबाइल में यह टाइम डेट सेट करने के लिए आता है मैं इसे इसकीप करते हुए आगे बढ़ता हूँ लेखिए एक सिम तो सो कर रहा है देखते नेटवर्क कि देखिए दोस्तोर कि यह हमारे मुबाइल ओन नेटवर्क आ गया सा देखिए सिम टू एरोल दिखा रहा है स्क्रेम बन में हमारा नेटवर्क आ गया है बहुत बहुत ही अच्छा नेटवर्क है कि नेटवर्क का कनेक्टिविटी भी बहुत सुंदर है आप देख सकते हैं कि हील रही है उसकी वज़े से थोड़ा सा आपको क्लियारेटी नहीं मिल रहा है मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूं कि देखिए सीम वन में आपको नेटवर्क दिखाई दे रहा होगा बहुत ही सुंदर नेटवर्क है और अच्छा नेटवर्क है अब आप इसका उप्योग कर सकते हैं कि देखिए कि देखिए